Good morning class, welcome to you all in moral science e learning class. Class हमारा रिवीजन चल रहा है चैप्टर वन का। हमने प्रीवियस क्लास में पढ़ा था चैप्टर वन का फिल इन द ब्लैंक्स. आज हम क्वेश्चन आंसर पढ़ेंगे। Answer the following questions. What kind of a girl was Jiya? Jiya किस टाइप की लड़की थी, वो कैसी थी? यहाँ पे सवाल पूछा जा रहा है। आपने चैप्टर पढ़ा था इंथोजियाज़म, उसमें आपने पढ़ा था कि जिया जो थी उत्सुकता लड़की नहीं थी, वो बहुत मतलब हर चीज़ के काम के लिए एकदम तैयार नहीं रहती थी, वो बहुत सहमी सहमी रहती थी। तो यहाँ पर सवाल पूछा जा रहा है कि what kind of a girl was Jiya, Jiya किस तरह की लड़की थी, वो किस टाइप की थी? तो उसका आंसर है Jiya was not an enthusiastic girl. Jiya जो थी वो बहुत पुरजोश, बहुत उत्सुकता, बहुत प्रोत्साहित लड़की नहीं थी। सेकेंड क्वेश्चन है what did grandpa tell Jiya? Jiya के दादाजी ने जिया से क्या कहा, उसे क्या बताया? तो उसका आंसर है grandpa told Jiya success smiles and does not weep, therefore only smiles and enthusiasm could hold it forever. दादाजी जिया को बताते हैं कि जो कामयाबी है वो खुशी, स्माइल ही करना एक बहुत बड़ी कामयाबी है और उसे मतलब रोना नहीं चाहिए, उसे अफसुर्दा नहीं रहना चाहिए, उसे अफसोस नहीं करना चाहिए। इसके अलावा एक स्माइल और एक प्रोत्साहित जो है वो तमाम चीज़ों को पकड़ लेती है हमेशा। वो उससे क्या होता है, हमेशा आप खुश रहोगे तो आप जब आपके अंदर जोश रहेगा तो आप हर काम को बहुत अच्छे से कर सकोगे। Be enthusiastic about everything in life. जो खुशी हो, जो जोश होता है, जो हमें किसी काम को करने का मतलब उत्सुकता होती है, वो जो ये सब जो चीज़ें होती हैं वो हमारी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी होती है और ये हमें मतलब बहुत आगे बढ़ाती है। थर्ड क्वेश्चन है where did grandpa and Jiya go to study? यानी दादाजी और जिया जो होते हैं वो पढ़ाई करने के लिए, वो स्टडी करने के लिए कहाँ जाते हैं? तो इसका आंसर है grandpa and Jiya go to the garden to study. दादाजी और जिया जो हैं वो अपने पास ही के, अपने घर के जो पास ही में गार्डन होता है वहाँ जाते हैं। Why was Jiya surprise? Jiya क्यों सरप्राइज हो जाती है? Jiya was surprise that grandpa could make everything so interesting. Jiya इसलिए सरप्राइज हो जाती है कि वो दादाजी जो उसके रहते हैं वो हर चीज़ को बहुत अच्छे से और हर चीज़ को एक गेम की तरह उसे बताते हैं। जैसे उसे मैथ ही बता रहे हैं तो वो एक मैच स्टिक से बताते हैं, फिर और भी जो चीज़ें साइंस है तो वो उसे लीफ या फिर फ्लावर वगैरह के ज़रिए उसे बताते हैं। तो जिया इसीलिए बहुत सरप्राइज़ हो जाती है कि दादाजी जो है उसको हर चीज़ बहुत ही इंटरेस्टिंग के साथ बता रहे हैं, बहुत ही मतलब उसमें मज़ा ले लेकर उसे बता रहे हैं। तो जिया इसलिए बहुत सरप्राइज़ हो जाती है।
लास्ट है क्वेश्चन कि what did Jia realise at last, यानी जिया आखिर में क्या रियलाइज़ करती है, उसे वो क्या महसूस करती है। तो Jia realise that enthusiasm helped her to overcome her problems and clear the cobwebs of her mind. Jia ये रियलाइज्ड करती है, ये महसूस करती है कि जो जोश होता है, जो अपने अंदर किसी काम को करने की इच्छा होती है, या फिर जो भी आपके अंदर खुशी मतलब किसी काम को करने की बहुत ज़्यादा चाहत होती है, तो जो इंथोजियाज़म होता है, जो पुरजोश चीज़ जो होती है, वो आपको मदद करती है आपके हर काम में, आपके हर प्रॉब्लम को सॉल्व सॉर्ट आउट करने में। आप उससे क्या कर सकते हो, अपने हर काम को बहुत आसानी से उसे जो हर प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हो। और जो उसके माइंड में जो कॉबवेब्स, यानी जो उसके माइंड में एक जाल बन गया था, एक जाल हो गया था, जिससे वो बहुत डरती थी और बहुत मतलब किसी काम को करने में हिचकिचाती थी या किसी काम को करने में वो डरती थी, तो उसने ये रियलाइज़ किया कि जो इंथोजियाज़म है, जो पुरजोश जो चीज़ होती है, वो उसके दिमाग के से वो कॉबवेब्स को भी क्लियर कर रहा है, वो उसको हटा रहा है।